इस वीडियो में आपके साथ में डिस्क्स करने वाली हूँ इंपक्ट अफ मैंन इंवार्मेंट का यूनिट 6 यह ब्लॉक से किंड का फिर्स चाप्टर है ब्लॉक वन की सारे वीडियो में चैनल पर अप्लोड कर दी गई हैं आप जाके यह चीजर रूवन प्लेलिस चेक कर सक हैं सबसे पहले जाके में चैनल को लाइक कर दो शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर दो ताक आने वाली वीडियो साब मिस्स ना कर सकें यह चाप्टर है इसका मतलब होता है कि इंवार्मेंट के ऊपर लोग का इंपक्ट क्या है क्या असर पढ़ रहा है लोगों की छिर्षार करने का इंवार्मेंट के ऊपर इंटरदक्शन लोग जो बहुत जादा नाश्रा प्रोसेस के अंदर इंटरफेर करने की कोशिश कर रहा है हर चीज के साथ जात चिर्षार करने के उच्छ करने हैं उसकी वज़ासे क्या हुरह है कि हमारे इंवारीन ने और और बहुत से ऐसे प्रोसेस जो बहुत जादा धे ससलो होगाएं लोगों के एंटरफेर करने की वज़ास हर चीज में असर डाल रहे हैं non living resources let us now discuss some of non living resources such as land water and energy non living resources पर भी बहुत दा असर बढ़ रहा है लोगों की शेटशार करने का population बहुत दा बढ़ने का इस चीज का भी nature पर भूस दा असर पढ़ रहा है जिसे के land भूमी का हिस्सा it may be noted that only 29.22% of the earth's surface is land the rest to 78% is ocean 29.22% जो है earth का surface है वो land है वही 78% के approach जो है ocean का हिस्सा है इतना समुद्र है पर इतना ही हमारी जो earth का surface है उस पर land है it is observed that combustion production of food grains that other commodities and accelerated development activities have placed competition जैसे जैसे हमारी जो earth के surface पर population बढ़ती चारी है वैसे वैसे development activities जो है उसके अंदर 20.3% decrease in fallows fallows वो land होता है जिसको उसके nutrients के लिए खाली छोड़ गया जाता है जैसे एकी land पर बहुत आदा खेती करते रहते हैं तो वहां की water it is the most crucial and essential input to all uses of land as well as essential for many other human beings पानी जो है वो बहुत जादा important है main input है किसी भी area का वो लोग की ज़रूरत भी पूरी करता है human beings की utilize करने के बाद भी बहुत जादा important है वो environment के लिए क्योंकि वो मिट्टे की जो health होती है उसको regulate करने का भी काम करता है it is found that consumption demands are particular from these sectors पानी के consumption demands किसके सक्टर से आती है एक तो irrigation के लिए पानी बहुत जरूरी होता है लोग पश्व पालंग करते हैं उसके लिए भी पानी बहुत जरूरी होता है फैक्टरी के अंदर भी पानी बहुत जरूरी होता है available water for irrigation expected to provide irrigation at least 70% of crop water जो हमारे पास पानी के availability है वो जो खाली 75% जो खेती बाड़ी है उसको पानी दे सकती है एनर्जी फॉसिल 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 डिराइट फर्म प्री स्टॉरी प्लांट्स अनिमल्स अंडर दाइफेक्ट वे इंदेंस हीट ब्रेश्वा जो बहुत जादर जादा काफी काफी सालों से प्लांट्स एनिमल्स एक हीट के अंदर प्रैशर के अंदर धरती के क्रस्ड के अंदर होते हैं उसको जब वह निकाले जाते हैं बहुत करोडों साल बाद तो उनको क्या कहते हैं फॉसिल फ्यूस जिसकी कोल हो गया पेट्रोलियम हो गया नाचुनल जितने भी गैसे सब्सक पूरे वर्ड के अंदर इंडिया जो है वो फिस्थ पोजिशन में आता है कोईले को बेशने में प्रेडूस करने में अगर हम एवरेज लगाएं कि हमें 500 एमटी की जरुरत है पूरे साल के अंदर तो हमारे पास सिर्फ इतना कोईला है कि हम अगले 50 साल तक चला सकते हैं एनर्जी के अंदर बी मिंडरल ऑइल और पेट्रोलियम एक कम्प्लेक्स मिक्चर अइडरो कार्बन सोफन अशोचेटेट विद नाश्रल गैस पेट्रोलियम के जो कमी आने लगी है बहुत जादा कंट्री के अंदर प्रोडक्शन रोज टू जैसे हम इसका प्रोडक्शन बढ़ाते जा रहे हैं उसके ही डबल होके इसकी कमी आने लग गई है 300.5 MT में इसका कंजप्शन होने लगा है और यह जो इसकी जो ओर्डर आने लगे हैं डाट इस 43.4 MT जितना प्रोडक्शन कर रहे है उसके अब अब उसकी रिक्वाइमेंट हो गई है तो बहुत जादा प्रॉब्लम क्रेट होने लगी है कमी आने लगी है वैट्रोल की इंडिया में सीनल लिविव्ग Das फोनạ फोना कहते हैं यह टृम दी जाती है जिपिन भी एनिमल्स वागेरा अंद जितनीபी स्पीसि स्पीशि см होती हैमारी चैह। वह बय्ड शोम मैमर्स ओर इंवर्टिबरेड्स ओं बउम्स हो हर तरह की जितनी भी स्पीसिस स्पीशिज है जो एनिमल् ऐन्दर गमलाके फॉना की जिसके अंदर 2,000 बर्ट की बोली गई है फिश्स की है और 69050 पीसीज इंवर्टेब्रेट्स की जैसे की वान हो गई इंसेट्स हो गई क्रस्टेशन हो गई इत भी नोटन अड़ इन्हें प्र डुस प्रड्यूज नेली 46 46 mt of milk इंडिया 46 mt जो है वह दूद का प्रोडक्शन करता है और इस थर्ड लाज़ेस्ट मिल्क प्रोडूसिंग कंट्री इन दर और यह तीसरी सबसे बड़ी विर प्रोडूसिंग करने वाली कंट्री है पुरे वर्ल्ड के अंदर इंडिया जो है कैटल संब फैलो और में सोर्स ऑफ मिल्क जितने भी हमारी कैटल सोती है गाय और भैस यह सारे में सोर्स हैं दूद के सिमलरली याग इस इंपोर्टन तो हिल सुसाइटी आज़ेस्ट जितने में हिली रीजन है हमारे वह भी बहुत जादर हिल्प करती है मिल्क प्रेडक्शन क लिए इंडिया के इन लेजानी के लिए शीप और गोट काम आते हैं आedge अड गोरे प्रोड़न दैने यह काम करते हैं तो्रों टापिक है एंट्र法 क्या ही तोस्त्यस क्रेंउट elder मीट्य बेस फ्रीएं हमारे नंदर इंडिया के अंदर इंडिया को जो एडिया है वह है 12 सेंटर बारवे नंबर पे आता है पूरे वर्ड के अंदर जितनी भी हमारी इंडिया में जैंटिक डैवसिटी को मतलब हुए होता है फ्लावरिग ऐसे भी बहुते होता हैर Group 1 इसे फंगी हो गया तो कि में ठीजी अजिसमें फ्लावा निया भी 7,000 species of plant endemic to India जबके अब 7,000 species plant के ऐसी हो गई है जो बहुत बिलकुल एक्स्रिंग के कगार पे हो चुकी है यह जब next topic है carrying capacity यह बहुत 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 जादा हैं इसको आप बहुत बहुत अच्छी याद कर जाएंगे जाएंगा उरिजिनल यूज़ इन इजिनीरिंग डिजाइग इम देस्पेट प्रडेक्ट पटेंशल अफ्लाइच थेप्सिपार जो इपासिट आपकेमित लाइचिए जरो भीच है यह जो ख़ए जिए यहां निय पैसनी होती है यह जो टर्म होतीया है यह इंजीनेयरीं के डिजाइन के अंदर देखी जाती है यह बिसिकली बताती है कि कि सिभी दोया प्रोڈ MARY यह नहीं पूटैंश्टीघलों डीजो ध्यारन करने की कंपैस्टी 정육 दिरा एक पैस्टाल कहले कितनी दिरेक पाह्ством की इसपम प्रीट मिलग एक चैसी प्रीजट कर्ण वह तो विदावट ऐल इफेक्ट बहुत है और उसके जो लेंड ऊपर ब्लकुल भीफेक्ट नहीं पड़ेगा जब एफेक्ट नहीं पड़ेगा तो जो लेंड इसके जित्रे नूट्रियन्ट जो खतमने होंगे वहीं अगर 20 की जगा 50 शिप्स आके वहां पर फीड करने लग जाए तो वह जो एरिया है ना वह डिसर्टिफिकेशन का कारण बन जाएगा ओवर ग्रेजिंग होने लग जाएगे वहाँ पर क्योंकि उस लैंड की इतनी कापास्टिए नहीं है कि वह पचास शिप्स को फीड कर सके वहाँ पर इस सारे जो न्यूट के इंट्स हैं सारे इलिवेक्स होने लग जाएगे उस लैंड के अंदर इसी टर्म को कहते हैं कि किसी बार्ण के क्यापास्टिक इतनी होती है बहुत जादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अब इसका स्क्रीशोट ले लिजे इस मॉर्डल इंक्लूड दफॉल आई यह जो मॉर्डल है इसके अधा दो टर्म आती है एक होती है सपॉर्टिव कैपसिटी एंड असेमिलेटिव कॉपासिटी सपॉर्टिव कपसिटी क्या होती है इसकी एबिलिटी होती है किसी भी रिसोर्च को निकाल लेना ठीक है किसी भी human infrastructure को निकाल लेना बिना किसी चीज को damage करें जैसे भी किसी area से कोई भी अपनी काम के चीज कोई भी resources निकाल लेना भले ही वहाँ पर कोई भी damage नहीं होना चाहिए खाली इसके अदर ability होते है किसी चीज को निकाल लेना assemblating capacity it is the ability to absorb without ill effects on the environment इसके अंदर इसके ability यह होती है कि किसी भी चीज को environment के अंदर से absorb करने कर लेना यह जो supporting capacity होती है तो withdraw करने का काम करते है resources को assemblating capacity होती है वो absorb करने का काम करती है वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को like कर दो share कर दो subscribe कर दो ताक आने वाले वीडियोस आप मिस ना कर सके और comment section में मुझे बताओ इस subject से लेटर आपको कौनसी वीडियो चाहिए thank you for this video